कोई आर्थिक रूप से सरुक्षित होने का हगदार है चाहे वह महिला हो पूरुस हो जोड़े हो या बिद्वाये यह अपने पती की मिर्थू के बाद महिलाओं के लिए विशेश रूप से महतपुर्ण है जिससे उन्हें अपने बीत का परवधान करने और तनाम मोक्त जीने के साधन के साथ ससक्त बनाने के लिए बिद्वा पैंसन योजना या बिद्वा पैंसन योजना नामक एक योजना सुरू की गई है आपको यहां हुआ सब कुछ है जो आपको बिद्वा पैंसन योजना के बारे में जानने की जोरत है जैसा कि आप सब जानते पती की निधन के बाद वीत के मामले में समर्थन देने के लिए सुरू की गई एक पाल है। आपको बता दूँ यह योजना निस्चित मांसिक भुक्तान के रूप में नियमित पिंसन परदान करती है। जो वीदवाओं को अपना और अपने परिवार का भारन पौसिन करने की लिए सशख्त बनाती है। आपको बता दूँ जबकि विदवाईं इस वीदिया लाप की हकदार है, विदवा के निधन के बाद विदवा के परिवार के कोई आनी सदसी लाप नहीं उठा सकता है। लाब और आधेवेक की आवेदन की परकिरिया एक राजी से दूसरे राज में विभिन हो सकती है आपको बता दूं कि योजनाओ को लाब उठाने के लिए कौन पात्र है तो जैसा कि विद्वाओं को निमने लिखित मापदंड है आपको बता दूं कि विद्वाओं की आयू 18 हरवर्ट से अधिक होनी चाहिए योजना के लिए पात्र होने के लिए विद्वाओं को बीपीयल गरिभी रेखा से नीचे होनी चाहिए सरिन के अंतरगत आना चाहिए उसके पास बीपीयल और स्कोरो कार्ड होना चाहिए मतलब कार्ड होना चाहिए आपको बता दूं यद विद्वा किसी से साधी कर लेती है या पूर्ण विरवाहित करने का फैसला करती है तो योजना का लाब अब लागू नहीं होगा विद्वा को भारत का नागरिक होना चाहिए यदि विद्वा के बच्चे उसके वीत की देख भाल करने में सक्चम है तो योजना लागू नही अपको बता दूआ आम तोर पर वीदवा पेंशन योजरा कैसे लागू करे तो कि दो तरीके हैं यानि ओनलाइन और ओफ-लाइन आवधन करने के परकिरिया सबसे पहले आपको अपने समंदित राज की अधिकारिक वेबसाट पर जाना है उसके बाद आपको अपना पंजीकरन करना है और और आवेदन पत्र डाउनलोड करे या भर सकते हैं सबी आवेशक दस्तावेज जमा करना है अपना वीवरान सत्यापित करे और फर्म ओनलाइन सम्मिट करें ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है ओफलाइन आवेदन परकिरिया कैसे कर सकते हैं सबसे पहले आपको नगर निगम कारियाल या जनपद पंचायत कारियाल पर जाएं उसके बाद आपको कारियाले से आवेदन पत्र पराप करें अपना वीवरान भरें उसके बाद आवेशक दस्तावेजों की सभी परकिरिया जमा करें उसके बाद सत्यापन के बाद खाता स सफिलता पूरवक खोला जा सकता है आपको बता दूँ यह योजना विद्वाव को उनके वीत का परवधान करने के लिए निश्चिक मास से बुकतान परदाम करती है जैसा कि आप सब जानते हैं भारत के परमुक राजियों में परतिमाह पैंसन लगभग 300 रुपीय है पैंसन आयू और पैंसन रासी एक राजी से दूसरे राज में विविन होती है सरकार पैंसन रासी सीधे बीद्वा के समझेद बैंक हातों में जमा करती है आपको बता दूँ कि यूपी के बीद्वाव पैंसन को आप बेसबरी से जनवरी फरवरी मार्स 2024 के पैंसन के इंतजार कर हैं तो बीतिय वर्स 2023 से 2024 की चोथी किस्त का पैसा मिलेगा आपको बता दूँ कि चार यानी जनवरी फरवरी मार्स 2024 की बीद्वाव पैंसन का पैसा एक मार्स से 15 मार्स 2024 के बीच में आनने की संभावना है